यूगांधर महज एक कहानी नहीं एक महां गाथा है वीर काता है एक ऐसे युग पुरुष की जो अन्याय और अत्याचार के खिलाफ लड़ते हुए उस युग पर अपनी वीरता की एक अमित छाप छोड़ जाता है युग का आधार बन जाता है और कहलाता है युगांधर युग का आधार बन जाता है युग का आधार बन जाता है यहां के हालात इतने बिगड़ चुके हैं कि डाकु दिन दाहाडे एस पी की हत्या करने लगें और आतंक वादियों के डर से बांध का काम सालों से रुका पड़ाया और हमें ख़बर तक नहीं यहां के पुला लिया वरना हम तो यहां के पुलिस क्या कर रही है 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 यही है वो क्रिश्चन डाकू जिसने पिछले दस सालों से भारत पुर जिले में आतंक प्यला रखा सबसे पहले इसने पार्वती नदी के आसपास ड्रीम मेकर्स की जमीनों पर जबरन कबजा किया जब से वो डाकू बना है उसने तो हदी कर दिये देखिए मेरा मार मार के क्या हाल बना दिया है यह देखिए यह देखिए कोडों के निशान बांध मजदूरों की रखवाली पर तैनाथ पुलीस ऑफिसर प्रभूस सिंग की बोली मार कर हत्या कर दिये अपनी दैशत से जिले की तरक्वी के लिए बनाये जाने वाले डैम का काम रुकवा दिया यह देखिए पिछले आठ साल से यह बांध यूही जंग खा रहा है इ जी उन्नित फवरी को एक ट्रेलर हथ्यार वर्गर हमने भेजे थे ना वह भी काली घाटी पे कृष्णा डाकू नहीं लूटे थे बड़ा जालम आदमी है जी पुलीस पर भी गोली चलाने दरता नहीं है और इली बंदूकों के जोर पर गाउं की अबलाओं की इज़त पेट से उल्टा टांकर जानवरों से भी बत्तर मार मारी है क्रिश्णा डाकू नहीं ग्रामीन बैंक के चैमिन कस्तूरी लाला की बेती रोहिनी को अगवा करके उससे जबरदस्ती शादी की और अंधी ताकत के नशे में आकर स्पी बलराम सिंग की पत्नी का परण किया और उस पर बलाकार करने की कोशिच की और जब इस कोशिच में नाकाम्याब रहा तो दिन दाए सुप्रेंटेंडेंडन्ट पुलीस की हत्या कर डाले अब पुलीस फॉस बिलकुल लाचार हो चुकी है इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस आतंक वादी कृष्णा का किसी भी तरह से खात्मा कर दे ताकि मेरी जिले की तरह की हो सके मुझे आज ही केंदरी ग्रह मंतरी से बात करनी पड़ेगी क्योंकि ऐसे खातरनाग दुश्मन का खात्मा करने के लिए हमारी मिल्टरी का एक ही जावाज आफिसर काफी है करनल कबीर एहमद गजए के लुशDid क्योंकि वहाज दूए च्योंकि अर्वग घया है फुए बचल अब करता है बसकता है कर दोले करने मां झाम प्ला! कर दोले का प्लाओन मां प्लाओना! कर दोले कि जाएंगी जाएंगी! कर दोले कि लोगा है! हुआ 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 तार्ण शस्त्रा रुक चाहिए गनिल ताहिब रुक चाहिए हम डाकू नहीं है हम डाकू नहीं है अगर आप हमें आपसे बात करने का मोका दे तो हम यह साविथ कर सकते हैं कि हम डाकू नहीं है यह तो समाज के कुछ दुष्बन हम सेन एक बहस करने नहीं बवकि तुम जैसे दुष्मनों का सफाया करने आये हैं । अगर तुम अपनी और अपने साथ्यों की जानें बचाना चाहते हो तो तुम अपने आपको हमारे हवाले कर दो वरना हम पल भर में तो एक खत्म कर देंगे कृष्णा मैं सिर्फ तीन तक गिरूँगा यह मेरी आखरी जेताव नहीं है नहीं एक दो तीन तीन अटाक आटाक झाल झाल अगर अगर यह तो पूल केस पार आगे तो हम सब बलबर बर खत्म हो जागे बाला भी जिन्दा है भया जिन्दा कけど कि अ अगर बाला भी जिन्दा und पिरी कि आगे डिन्मा भी जिन्दाल से अ fark़मेका इंगे है अगर ल्पो जागे दो हम peersब कर डा descriptive दिन्दा एंगे कोष serा है इंग और इंगे उर कर Τो को कि वर जूदासा भी जिन्दा है को... कढईब घ्रॉव एप एऽ लाओव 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 है को ब लाओव लाओव है को क्यों लाओड़ी लाओ़ में को लाओव हाँ! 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 हाँ!! लगे उम आषागा से जलाए में जड़ा डंगा अंड़ कर दो झाल जड़ा झाल जड़ा है प्रूब ए्स खिस कब खू़ा है फई ब सुझाए वगा जब बसुझा जड़ खुछा ये पज़ णी कि रेंग एक रद लिए झाल झाल एब एब प्रवाइगोरल कर दूञा है एफिर वाय। रूप दो, कनिल। तो दोनी नहीं है, कनिल। दोनी नहीं है। पलिस अफ्थरों की हत्याग करने वाला देश भद्ध होता है। बांद का काम रुखवाने वारा समाज सेवक होता है क्या खरीब गाउवालों पर दैश्यत फेलाने वाले महात महात रहें क्या अपनी सरकार से बगावत करने वाले स्वतंत्रता से नानी होते हैं बलो बलो देख क्या रहे हो भूट मी भूट मी नए पगल मत बनो, फेक तो बंदू के, फेक तो, और तुम, तुम इस दोगे में मत रहो कर निल, अगर तुम सच में देश के तुश्मानों को मिटाना चाहते हो, तो सच चाहिए अपनी आखो से देखो, आउ कर निलाओ, देखो, यही है वो लोग, जिनकी तुमें तलाश है, जि कि तुम जड़ लेना चाहते हो, देखो, इन्हें गौर से देखो, करनल साहिब, यह उरते, बच्चे, बुड़े, यह बाहिज, यह तुमें चोड़ ड़कू गदार लगते हैं, आउ, आउ, देखो, यह, यह बनवारी है, बैंक के अधिकार ने इसके पैसे ले लिए, लेक इसकी जमीन इसने ख्षिल ले गई, कि बांद से इसको पानी मिलने वाला था, और यह, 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 यह सदाशी बे, इसका हाथ इसने खाड लिया गया, कि इसने गुरा ठगुर का कोड़ा पकाल लिया था, हाँ, और यह, यह सलमा, माजन के सूद में इसने घरबारी नहीं, अ इनके जैसे हजारों और भी है, जो आज में अपनी जमीन से तूटके जंगलों में रगिस्तान में भटक रहे हैं, और उनकी तो गिंती तक नहीं है, जो एडिया रगरते रगरते, मर गई करनेल साहिब, देखो कृष्णा, मुझे यह सब सुनाने से कोई फाइदा नहीं, म तुम लोगों को कानून के हवाले कर दिया जाए, मगर ये काम, आप खूल खराबा किये बगर भी तो कर सकते थे ना करनेल साहिब, वो कैसे, जिस नाइंसाफी ने हमें गुनेगार बनाया, इसे दूर कर दीजी, कैसी नाइंसाफी, एक ऐसी साजिश, जिसने भारत पूर के किसालों के घर छीने, जमीने छीने, बच्चों को अनाइद कर दिया, औरतों को विग्वा, जवानों को बुड़ों को अभाइच बना दिया कमिल साहिए, या गवादा, ये कहानियाद से 20 साल पहले, चीदवनी गाओं के लाला कस्तुरी के शरय जनते शुरू हुई थी, जिसकी शिकायद लिखवाने, हमने बल्लू को पुलिस थाने भेजा था, सर का, आये, क्यों रहे है, आये, ये कोई धरमशारा समय देखकी, जो बैट गया चाहो देखके, चल, भागे से, अरे नहीं सरकार, हम तो रपट लगवाई के खाते रहे हैं, हमरे या चोरी होईगे ये सरकार, अबे फटीचर, तेरे पास ऐसा है ही के जो चोरी हो जाएगा, अरे सुना सरकार, माई बाप सची की चोरी होईगे ये सरकार, ये पाई रस्पिस आपके दफटर में दे आना, जी है, सरकार, हाँ, क्या है, क्या चोरी होईगा है, अमरा, कुवा चोरी होईगा है, अब कुवा हाँ, हूँ जो चपीर भाँ होते था, जो पाली देते हूँ जो नियोगा, भाई सरकार, मुख वलो, भादर, मुसवा इसका, लगताइ साथ ये धारू नहीं पिया है, चलाओ, यहां तो यहां था तुम्हारा कुवा यहां से चोरी हुआ है कब की बात है यह राज को अख्री बार यहीं देगा था जब यह बाल्टी लवल पानी से निकाली थी अभी लोटा ही रह गया खेट में जाने के लिए अब चुप रहा है यह जमीन इतनी सक्त है यहां किसे खुदेगा अरे तो हमका जूट कह रहे हैं सरकार अरे क्या हो बलू अरे बीर सिंग जी देखा हम 15,000 का करजा लिया रहे गवर्मेंट से जब खुदाई पूरी हुई तो उसका 5000 यह उसका रसीद है जब लिपाई पूरी किस पांच हजार का रसीद है हम बिल्कुल ठीक और यह आखरी किस पांच हजार का जब कुवा पूरा हो गया एक कस्तूरी के हाथ का लिखा हुआ है यह देखिए तो कस्तूरी लाला बैंका चेर्में बल्राम सिंग जी बैया कुछ सोचो कुछ करो कहीं है कागस के कुवे के में दोनों कॉसली कूँए मेनों कुढ ना पड़े हैं। ने दोसो साल तक इस इलाके पर कैसे सत्ता चलाई है हम अच्छी तरह से जानते हैं पर राम सही उन्होंने किसानों और मजदूरों को लूटा उन पर अत्याचार किये जुन किये उन्हें हर तरह से सताया उनके घरों पर हाल चला दिये सत्ता जब करांती आई काँ थी नेरू फगस्तिंग जैसे लोगों ने अपना खून बहा कर जनता राज इस्ता पित किया तो हम तो बहुत खुश हुए हमें लगा कि अब किसानों और मजदूरों को फाइदा होगा उन्हें उनका हाक मेलेगा लेकिन नहीं कस्तूरी लाला जैसे हराम खोरों ने जनता राज का मतल किसे बनाएगा सरकार मैं भी आपकी प्रजा हूं मेरी भी थोड़ी सुन लीजिए इसने बैंक से उधार पैसे लिए थे कहा था कि खेच में जाकर कुवा बनवाएगा पैसा जाकर जूए में हार गया तो मैंने इसके जान बचाने के लिए लिए लिग दिया कि कुवा बन अब आपी इंसाब किजिए सरकार ये तो सुला अंधा करें और काना पकरा जाए असरी चुरता बलू और कृष्णा है इनको जल में बैट वीजिए सरकार अच्छा तो बलू ने पैसे जूए में उड़ा दी है और क्या और क्या और क्या बलम के लिए इनके कास ने लिखव लाला इन सब को बलू ने भड़ काया है बईया तू जाकर समझा दे लोगों को समझता करा दूँ हाँ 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 अच्छे कर में किस वाद कि दिए जा जा हाँ अच्छुरी लाला के मिस्थ continuation अप्षब करूा में लसकर चाहिए जिनर ने लिने लोगों सब्सक्ता और कर्देंगे कारेक देनेor kaf इब अगत बात मालने लाला बाकी के कामें इबात फ्यल गई तो सारे के सारे गड़े मुर्देयों खड़ाएंगे ठीक है जो मुचे चुसने से पेट नहीं भरा करता ठाकूर जो कुए कागस पर खुदवाये थे उनको जलाकर आपने थोड़ा सा करजा तो माफ करवा लिया लेकिन जब तीन तीन साल तक लगातार अकाल पड़ेगा तब कुए खुदवाने के लिए करजा अगली फसल उगने तक घर चलाने के लिए करजा बीच खरीदने के लिए करजा तब इन लोगों को मेरे पास आकर गिड़ कड़ाना पड़ेगा तब देखना ये जो साले नाच रहे है न ये तुम्हारे नाम की गालियान न बखे तो मेरा नाम भी कस्तुरी लाला नहीं नाचो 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 और योर से नाचो तब देखूंगा मैं वो दिन देखना शायद तुम्हारे नसीब में नहीं है लाला सुनो सुनो भाईयो सुनो सुनो आज ही मुझे एक बहुत बड़ी खुश्खबरी मिली है हमारी सरकार ने पारवती नदी पर बाद बनाने का प्रस्ताव सुईकार कर लिया है इस बाद के बन जाने से प्रताब गड़ से गजरॉला तक के 126 गाओं की जमीने सोना उगलने लगेंगी सोना इसलिए भगवान श्री कृष्ण का नाम लेकर आती जन्माश्नी को हम सब बात की नीव रखेंगे और उसी के बाद जहांकिया निकलेंगी रोईने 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 कहाती तू दिन बार मैंने तुझे दिन बार डूना है एक खुश कब्री सुना मैं जानती हूँ कमाल है मैं तो समस्ता था सिरिफ मेरी बुरी बातों की ख़बर तुछ तक पहुंचती है तेरी भी और बलू की भी बलू हाँ उसने तो कमाल ही कर दिया इतने सारे किसानों का करदम आप करवा दिया और वो भी मेरे बापो से उसने जो चाल चली है न वो तो सिर्फ अकलमंदी चल सकता है बलू लगता शकल से भूला है पर है बहुत होश यार मुझे बापो ने कितना समझाया कि यह सब कृष्णा की करतूत है लेकिन मैंने भी ठंकर कहां इसमें कृष्णा का बिल्कुल हाथ नहीं हो सकता अ्रे काहे नहीं हो सकता काहे नहीं हो सकता इसलिए कि तूत सिथे वहीं लड़ पड़ता यह अपकल से काम लेंके लाथी थोड़े बना चापkor माना तेरा काम धोड़े भी है क्यूं एक बात बताओ रोईनी चाल हमने चली थी तूने वो अपना बलु है ना एक नमबर का लल्लू उ का जाने सोजने की बाते इसलिए तुने उसे ये सब सिखाया और नहीं तो क्या देख बलु है वो अपना बड़ा भाई है उसका ख्याल लगना अपना कर्तम्ब है लेकिन इसे निसाने पे बैठा के पूछ मत डाला थाकुर बहुत हुए बहुत हुए बहुत हुए इक का कर रही है बदमाश तो यह सब तिर्शे से निखी हुए गंगा है मैंने तुझे इतनी बात समझाए कि दूसरों के लफ़े में मत बढ़ा कर दो है कि माता ही अब आपका रहा है अरे रूप क्या ना अरे चोड़ ना चोड़ तो यह सब क्यों करता रहता है क्यों डाट खाता है मेरी कि यह सब मुझे अच्छा लगता है तेरे बारे में जब बापों से शिकायत सुनती हो तो दिल गवरा जाता है ऐसा लगता है कि तेरी हर एक हरकत के साथ तू मुझे से दूर जा रहा है अरे यी देखो फिर रोने लग गई अरे हम तो तेरे वास्ते खुशकबरी लेकर आये थे चालती है सरकार हमने इलाके में परवती नदी पर बांध बनवा रही है एक बार उका बनके तयार हो जानेगे फिर हजारों गाउं हरे बारे हो जाएंगे हर किसान साल भार जमीन करसेगा फिर ना तो कोई किसी को लूटेगा और ना कोई बुका मरेगा और ना ही तेरे किसना को ज़रूरत पड़ेगी किसी के लडाई जगडे में पढ़नेगी बोलो पार्वती मैया की कर दो दो में सुन बढ़ेगा जब अपका जगते सहर चड़ेगा जब लोग और रोद होगा सचका वे रोद होगा वो अपनी मुरली बचाएगा कुर्स्णा आपका धर इला ठस ऌ歌 शॉशना, कुरिष्णा, कुरिष्णा औरा उर्ड़ेगा कर दो कि एजय करना दो कर दो कि या लूए ठाद WILL कर साया हूँ कर दो लाद भार देंग को ऊच्सा आदा धुछा आदा लादिक आल बादिक तरा सबस्ट्स चंसे हंत्सना दो से अफर आदेंग लोगतें आदेंग पिर दीच पुले में वो पुले की चलिकों में फिर रंद आए मज़ुपन की कलिना में फिर ब्रंदावन में वो मा खंचुराएगा खंचुराएगा फिर जोपी उपाँ आपी पता हे दुआ अके सचाएगा फिर पुर ले बादेगी वो ने के खुल तर सुनाएगा आएगा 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 कृष्णा कृष्णा आएगा कृष्णा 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 आएगा वो कृष्ण कनेया मुरले हरत मनोहन कुंज बिहारी है वो साल मनोहन दुख बन जनब धन शाम अकल बन वारी है धन शाम अकल बन वारी है वो कंस बिन आशिक महारती सुदर्शन जनकर भारी है वन कुंज फिरया सावर्यान अद लाला कान मुरारी है रूप निराले है उसके हर लेला उसके नारी है वो भापी बात मदन मोहन वो शाम पिता मर भाएगा वो शाम पिता मेर आय गाँ भापी उसके उसके हर लेलात में अजए भापी उसके रिगल्दयां जैघ विता विता बन विता मारी है झाल पर ऐ झाल झाल हारे रष्ला वाहरा वारो विनिन राığını किए रखना वाहरे तुम लोग एक सदक नहीं बना सकता है और मेरा भारतमहान बोलता है बोलने में थोड़ी पैसे लगते हैं सरकार सरकार आप सच मुझ किसमत वाले थे कि आपको एक नाजायज अंग्रेज बाप मिल गया फॉस्टर फादर मुझे भी ऐसा कोई भाड़े का बाप मिल जाता ना सरकार तो मैं भी इस देश को मोटी मोटी गालिया देता मगर हम तुमको बोल देता है कस्तूरी हम ये काव में ये कंट्री में एक दिन से जादा नहीं रुकेगा हमारा सब इंडियन प्रॉपर्टी और आप फिकर मत किजिए सरकार आपके जूतों से लेकर आपके खांदानी जेवर जमीन जायदार सबका सौधा मैंने तैकर लिया Oh I see thats great य क्या है कस्तूरी ः ओच भड़ी में वादक बेशोतों ये है तो मेरी समाध्य सरकार लेकिन काव माले इसे बांद कहते हैं यहां यहां मै थे परःजानों कि यहां पर क्यों बना रहे हैं सरकार मैंने गाहँ वालों के लिए हजारों कुवें खुदवाया है लेकिन ये साले ओंपी दादा थाकुर की बातों में आकर उससे मिलकर मेरे पेट पर लात बाती है भीक मंगा बना दिया है सरकार आप मुझे अपने साथ लेट चलिए मैं आपको अपना बात भी बनाने को तयार हूँ आप मुझे गता, घोड़ा, कुता, बंदर जो नाचना चाहेंगे मैं नाच हूँगा मुझे गोद ले लीजिए सरकार मुझे गोद ले लीजिए तो महा जनोब आपको लाखों का माल सामान पानी के भाव में दे रहा हूँ तो मेरी दलाली भी ज्यादा होगी पाट टके नहीं, दस टके लूँगा जिसको मनजूर हो, यहाँ पर रहे जिसको ना मनजूर हो, यहाँ से बार चले जा बहुत छोटी सी बात है सरकार आगे, आईए सरकार, आईए, आईए, आईए सरकार यह है, राजस्थान के कोने कोने से आए करोड़ पती यह से जोहरी लाल जी जो आपकी 2000 किलो चांदी लेंगे यह है मदन लाल जी जो आपके फार माउस लेंगे और यह है प्रताप सिंग जी जो आपकी हवेली खरी देंगे यह लखने वाले भाई साप जो आपका सारा फर्निचर ले लेंगे यह गेंदा राम जी जो मोती डूंगरी लेने वाले है सरका यह है राम पाल जो 120 गोड अस्तबल के लेंगे मेरे चोटे बहाई हैं नमस्ते जी एक सोबावन पेंटिंग लेगे श्रीमान ये गुज्जुराम जी आपके आमके बगिचे खरीनेंगे श्रीमान अवतार जी हमारी मंदिर की पच्छपन मुर्तियां और ये श्रीमान काली माता पर जो माजी ने गहने चड़ाएं वो लेंगे अब सिरुप आपके हस्ताक्षर बाकी है अब हम जमीन पेचेगा नहीं खरीदेगा खरीदोगे लेकिन क्यों सरकात कस्तूरी डेम बन जाने का बाद यहां का जमीन खुल बन जाएगा और हम जमीन पर बड़ा बड़ा मिल बनाएगा इंडिस्रीज लगाएगा अपना एंपायर खड़ा खरेगा और ये जमीन का किसान वो कहाँ जाएगा सरकात कस्तूरी तुमने नहीं देखा हर कारखाना का पास एक स्लम छोपड़ पट्टी हाँ छोपड़ पट्टी होता है जिसमें उस कारखाना में काम करने वाला वर्कर मजदूर रहता है हमारा कारखाना का पास वाला छोपड़ पट्टी में ये लोग रहेगा और हमारा मजदूरी तुम सिर्फ ये बताओ कि यहां का जमीन का प्राइस दाम कितना ठीक रहेगा दाम तो वही ठीक रहेगा जो हम तरह करेंगे लेकिन तरक्किया और वह जोपड़बट्य में वह अपनी जमीन नहीं बेचेंगे सरकार बेचेगा कस्तूरी जरूर बेचेगा क्योंकि हम उन इंड्रस का पाइसा का हमत लोगों का जमीन इसलिए खरीतना चाहता है ताके हमारे इस गाओं का पूरे जिले का प्रोग्रेस और अ तरक्की हो हम चाहता है कि हमने जो नौलेज जो ग्यान हासिल किया है उससे हमारा लोगों का फायदा हो क्योंकि हले ही हमारा एजुकेशन पढ़ाई लिखाई परदेश में हुआ हो लेकिन हमारा दिल अभी भी हिंदुस्तानी है अगर आप लोग चाहता है कि आपके गाउं का हर आत्मी को इंप्लॉइमेंट रोजगार रोजगार मिले पढ़ाई लिखाई के लिए स्कूल कॉलेज और ट्रांस्पोर्ट के लिए बसे मोटरगाड़ी ट्रे क्या थे ट्रेन को हिंदी मी क्या कहता है थे इंप्रेन कौ आप बग भाग नि पहाद लोहपत हमे नी बग राग बग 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 अ अ अग नी बख अग अ इन इन कुन से न न दिल You अगर हमें भी अंग्रेजों की तरह प्रोग्रेस तरक्की करना है तो हम लोगों को अपना थिंकिंग सोच सोच मदलना होगा अब साल बर खेतों में लेबर मजदूरी करके जोली बर अनाज पैदा करने का जमाना नहीं रहा अगर आप लोग हमारा बात मानो तो अपना खेतों में बीज नहीं बुनियाद डालो बड़ा बड़ा फैक्टरी कारखाना का बुनियाद जो सिर्फ आप लो आने को तयार है बोलो फैसला आप लोगों के हाथ है पर हमका करना का पड़ेगा अरे करना क्या है बल्लू इस कागश पर दस्तखत करो तुम्हें खेत की कीमत भी मिलेगी और नौकरी भी आई संसा आपयाम आप अरस दिए। आपली शॉंगको सिर्फ गाइज है जावरे जाओवरे जावरे का माली नव气 है मैं जाफ네요 VO और आफ Still का मैं जादिए एकितनाफ है अरे सुनो, सुनो, ओ गाउं के रहने वालों देखो, गाउं में आया एक ब्योपारी, दूर देश के धन से उसकी जेविभारी अरे सुनो, सुनो, ओ गाउं के रहने वालों देखो, गाउं में आया इक ब्योपारी अरे हट, अरे हट कितना सर मत चड़, तुझे क्या समझाए अनपड़ जड़ा ठैरो के हम समझाएगा, तुम हमको कहने दो तुम्हारे गाउं में हमकार खाना जब लगाएगा तो सारे गाउं को हम शहर के जैसा बनाएगा जहां पुरवाई के बदले में चिम्नी का धुआ होगा नगर ये धरती ऐसी होगी, न ये आसमा होगा अरे ये भी तो सोचो, जो भी तहरमा होता है उन तब कुछ दिया होगा मगर इतना बता दो मुझे को तुम भईया किसान अपनी जमी जो बेच देगा तो कहा होगा तो फिर तुम ये कहो तुमको बुरी हालत की आदत है तरक़्ी से तुम्हें नफरत, गरीबी से महबबत है गरीबी से नहीं मुझको गरीबों से महबबत है यही है मेरी पूजा और यही मेरी अबादत है और तरक्की के लिए क्या सोचते हो तरक्की वो नहीं होती जो एक धनवान का घर भर दे लेकिन सैक्ड़ो निर्धन रहे भूके तिरे बेगर जिये दिन रात मर मर के तरक्की वो नहीं होती तो फिर हम भी सुने के तुम तरक्की कौन सी चिरिया को कहते हो तरक्की इसको कहते हैं के हर एक घर में रोटी हो तरक्की इसको कहते हैं के हर आंगन में जोटी हो तरक्की इसको कहते हैं के हर सीने में आशा हो तरक्की ये नहीं होती ये भाशन हो, कमीशन हो, तमाशा हो बहुत नाराज हो लेकिन सुनो जमी हम तुम से जो लेगा तो पूरा दाम भी देगा यहाँ पर मिल बनाएगा तु सब को काम भी देगा काम तुम अपने आप मालिक हो मगर ये सेठ जी तुम सब को अब नौकर बनाएगा दाम चलो ये भी सुनों के दाम ये कितना चुकाएगा ये वो धर्ती है जिसको मेरे पुर्खों ने लहू से सीच कर फसले उगाई थी बताओ मेरे पुर्खों के लहू का दाम क्या दोगे ये वो धर्ती है जिसकी कोद में पच्चपन मेरा खेला ये धर्ती मेरी मा है बताओ मेरी मा की मामता का दाम क्या दोगे जरा देखो जरा देखो हमारे गाओं को देखो हवाओं में बसे हैं गीत हमारी बेहनों माओं के जमी पर देखते हैं हम निशापुर्खों के पाओं के यहां के जर्रे जर्रे पे हमारी कितनी यादे हैं तुमारी जान है गाओं मेरी पहचान है गाओं मेरी पहचान का तुम ये बताओ दाम क्या दोगे बहुत पंचम में बाते कर रहा हैं अगर ये तो कहें क्या चाहता है तुम्हारे दिल में गाओं का भला है तु आओ साथ आओ मेरे कंदे से तुम कंधा मिलाओ हम इस धर्दी से वो फसले उगाएं कि हर भूके को हम रोटी खिलाएं मिदा डाले गरीबी काये खिस्सा बड़ा पर काम मिले हरिक को हिस्सा ना कोई मालिक हो ना कोई नवगर मुटेरा हो कोई ना कोई बेगर हम अपने गाउं को ऐसा बनाएं हम अपने जैस को ऐसा पनाए बोलो है मन्जूर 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 अच्छू मन्सोर मैं फॉट जैने लियाच्व ब्लड़ ट्राइड जिलेजाच व्लड़ जबिए बिए चुटर्द केलियोद येँ बिए किसी सने लिडे रच्छुट्ड़ कार हो तो कृष्णा है सरकार याप स्की पर बोहमत किजिए अनपड़े साल गावार है I'll break this bloody son of a bitch I mean damn Indians को slave बनाएगा slave वो कैसे सरकार तुम जानते हो कस्तूरी अंग्रेजों ने हिंदुस्तान पर रूल क्यों किया था बहुत ताकत वाले लोग थे सरकार NO, NO Because they were extremely intelligent brains उनोने लोकर लोगों को अपना slave अपना गुलाम बनाने के लिए यही के लोगों का help लिया जिनके पास power था हिंदुस्तान के लोगों ने हिंदुस्तान को गुलाम बनाने में help किया आप क्या कहना चाहते हैं सरकार मैं समझा नहीं हम यहां के उन सभी लोगों से मिलना चाहेगा जिनका हाथ में पावर है ताकत है कौन है वो लोग यह भारतपुर जिले के कलेक्टर श्रीमान शंकर दैल माथूर इस जिले के मालिक सरकार यह जो भी कह दे लिख दे और उस पर थपा लगा दे तो पत्थर की लकीर हो जाता है की ईनका ओर्डर कानून बन जाता है यह थाकुर बल्राम सिंग realizing अभारतवी व्याति के पूरें 126 गाओं की कानून की विवस्था इन के डंडे की नोक प्रतरी है यह समझे पुलिस और कानून के बेतात बाठा है पिल्लाम सिंग जी पेयं एस्टिक और यहां का मेंबर अब पार्लेमेंट एंड MLA? सो जेंटलमेंट यह है आपका डिस्ट्रिक्ट भारत पुर डैम बन जाने का बाद 126 गाओं का शकल ऐसा हो जाएगा बार्वती बार्वती सागरबांथ पर रही हो जना अगर यह जमीन हम लोगों का कब्से में आ जाता है तो सोना बन जाएगा त्योंकि इस नदी के किनारे हम हजारों फैक्ट्रीज और इंडस्रीज लगाएगा जिसका टोटल इंवेस्ट्मेंट लागत एक हजार पत्तिस करोड होगा एक हजार पत्तिस करोड और हर डिली में से साथे में से आप लोगों का कमिशन फाइप परसेंट एज पांच टके शंकर दयाँ जी गिंती से बार है ये पैसे इतने सारे पैसे कि पुष्टे बैटकर खाती रहे तो भी खत्म में हो प्रसाइजली अब आप लोग हमको यह बताएए कि इस सारा जमीन पर कप्जा कैसे किया जाए औरे ये क्या बताएंगे प्रमाद साल पहले बता दिया है संदम दंड भेद उन्हों ने कहा कि पहले तो समझाओ जिए पर Ben Dodd् jullie अर विखने पने आओऊ तो फिर दंड दो और इसे अगर काभू में नहीं आताब तो फिर भीदभाव सिग करके आपस में लड़ा दो पर जगत मैं ऐसा कोई इंसान नहीं जो साम दाम दंड भेद के सामने जुके नहीं समझें और अगर इससे भी कोई नहीं जुका तो तो वो फिर भगवान काई लाएगा और मौजूदा हाला देखते हुए भगवान भी इस दर्ती पर जनम लेना पसंद नहीं करेंगा वाला प्रश्च पर दाम लगाने के लिए हम तयार हैं चितना चाहिए पैसा बहादेगा और गाओं वालों में भीदभाव पैदा करने का काम मुझ पर छोड़ दो गाओं के आगे एक पेपल है उसके आगे लाला मैं हूँ तन की उचलिर सजना तू है मन का काला नाले नाले मैं चले तो मुझे मिला एक मौर नाले नाले मैं चले तो मुझे मिला एक मौर तू मुझे यू तांदी जैते तू मुझे यू तांदी जैते मैं सोना हूँ तु छोड नाले नाले मैं चला तो मुझे मिली एक कोईल तू अपने को सोना समझे तू अपने को सोना समझे और मैं समझू पीतल नाले नाले मैं चले वे नाले नाले मैं चला कुछ में लल चाऊंगे सहदाएं लिखाऊंगे तू तरफ़ा रहेगा तदा तेरे पास न आऊंगे तू चाही हात जोड़े तू चाही पैर चुए मैं कहुंगे चारे चारे ओमगे तू चाही मिला इतना नाले नाले मैं चले तूझे मिला इतना तुझ को जलाके रख देगा ये रूप है मेरा मार नाले नाले मैं चले मेरी परवा नहीं जो तुझे जाकती क्यूं है घर से मुझे ये जीती क्यूं परची बता मिलने आजा ना बारा बजे तु करे लाख जतन कभी न होगा मिलन तु करे लाख जतन कभी न होगा मिलन मेरा ऐसा नहीं चाल चलन नाले नाले मैं चला तु मुझे मिला पगला नाले नाले मैं चला तु मुझे मिला पगला तुझसे मिलने जो आएगा भोग कोई पगला नाले नाले मैं चला नाले नाले मैं चले नाले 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 तुझसे मिलने जो आएगा पीछे वो हस्ते है तुझसे पर तुझसे का हम पता रूप होता है क्या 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 नाले नाले मैं चले तो मुझे मिला एक चीता पिक चीता एक दो टीक चीता मान भी जाके तू ये बाजी आनी मैं चीता नाले नाले मैं चले नाले मैं चले नाले नाले मैं चला तो मुझे मिला एक भालो पुरे गाउं को चकर दे दूं पूरे गाउं को चकर दे दूं मैं हूँ इतना चालो नाले नाले मैं चला तो मुझे मिला एक भालो कर दो कर दो कर दो कर दो मिरे खेट मिरी खेट मुझे बार भणे, मेरी खेट मुझे बाफं़ दो सवेरे से तीन बार मार कह trenches है अभी तक दिमाग में कुछफ सीं है अरे उन्होंने खेत वापिस देने होते तो पहले चीतते ही क्यों अरे ऐसे कैसे चिल लेगे पकड़ों करकड़ों हम जाके बात करते सालों से अरे रुक जा कृष्णा रुक जा मत्या अरे वो लोग बड़े साली में तुझे माह डालेंगे बेटा बाद में जो चाहिए करना जब सब लोलोग आ जाएं कहा गयी सब्लोग यह जमीने तुम लोगों की है कोई सबूत है तुभाशत की लडे हैं तो प्रिशानी किस बात की आप लोग एक काम कीजिए आप लोग शहर चले जाईए वहाँ पर मेरा एक वकील दोस्त है उसके नाम मैं आपको एक चिठी लिख देता हूं वह आपका केस कॉट में दाखिल कर देगा और मुख्या जी अगर कोई परिशानी हो तो मेरे पास आ जाईएगा अचा जी अब आप सब जाईए चैसी सरकार कीजिए चला चला अरे चला वाई तुम्हें कुछ पूछना है सरकार ये सब लोग साल भर काम करते हैं तो छे मेने का नाज जुटता है अगर काम काज छोड़के कोट कचली के लंबे चकर में पढ़ेंगे तो वह भी छुट जाएगा सरकार ये लोग भूके मर जाएंगे तुम्हारी कितनी जमीन चली गई अपने बाप दादा की जमीन तो बहुत पहले ही चली गई गाउं के महाजन के पास देखो भाईयों तुम लोगों की परिशानिया दूर करना हम अफसरों का करतव्य है पहले केस करो फिर हम कारवाई करेंगे लेकिन तुम लोगों को धीर अगर तुम्हारी जमीन चाहिए देखो गर्मी दिखाने से बात बिगर सकती है अगर तुम्हें न्याय चाहिए तो इंतजार करना पड़ेगा भूग बहुत देर तक इंतजार नहीं करती मालिक एक बार उस सहन सिमा से बहार निकल जाए फिर कोई सिमा नहीं देखती है अधिकार में हैं चेरो तुम्हारा नाम क्या है कृष्णा तो यह वही कृष्णा है जिसने उन थर्ड रेट विलेजर्स के सामने हमारा इंसल्ट किया था जी हाँ गोरा ठाकूर तुम इतना डरते काय हो कलेक्टर बाबू इस उसरे पुलिस वालों को कहे खिला पिला रहे हम यहां बैठाके इस सारे कि सारे हैं हमरे साथ हाँ चलो माना बलराम सिंग की पुलिस तुमारे साथ है मगर एक बात याद रखना गाओं की सारी की सारी जिंता उसके साथ है मगर गंस को फेस करने का पावर नहीं है उनके हाट में बलाम सिंग अगर उन्होंने वाइलेंस करने का कोशिश किया तो उसका जवाब उससे भी जादा वाइलेंस के साथ देना होगा हमें मिनल खाइलेंस किसी अवाओ है हाँ ओवादेंस का लाग ओप होगा है वाँ ओप जता गयवादेंस किक बादिन Т summation हो होुआ 25 ans झाल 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 की रीड की हट्टी तोड़ दोरे बैकबोर्ण बैकबोर्ण चलाओ चलाओ शुरू करो झाल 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 को जाब करते हैं कासा कॉप्टी जान में करे कांजात कहते हैं पलाओ झाल कि ये सरासर खलत है ये पेपर्स जाली है इस पेपर्स आफोश्ट ये काज़ा छूटे हैं काठा कुर किसानों की लीडरी करते करते तुम साला कोरट भी बन गए का जो सच और जूट का फैसला खुदा ही करने लगे अगर ही थाबित करना है कि जमीने गोरा ठाकुर की नाई है तो जाकर कोरट मा करो मगर तब तक हम और हमारा डिपार्टमेंट ड्रीम मेकर कंपनी की वाज़त चरूर करेगा चाहे इसके लिए मुझे किसी पर भी गोलिया चलानी पढ़े समझे तुम भी एक बात ध्यान से सुझ लो जब जब तुम जैसे पुलिस आफिसर्स अपनी अंधी ताकत का खलत इस्तमाल करते रहेंगे तब तब हम जैसे लोग तुम्हारी चाहती पर चल कर अपना न्याय मागींगे अब चाहती पर बाइटने वाले हम अब चुप चाप यहां से चले जाओ दादा ठाकर और रूख रिस्ता से कह देना कि अपने आपको पुलिस के हवाले करते क्योंकि पुलिस पर हाद उठाने और एक पुलिस अफसर को चांज से मारने की कोशिस के जुरम में हम उसके खिलाफ 307 और 302 का कैस बना चुके है अगर तुम गाँवालों को उनकी छिनी हुई जमीने वापस दिलाना चाहते हो इन जंगलों से निकल कर अपने गाँवापस जाना चाहते हो तो उसका एक ही रास्ता बचाए कौंसा काम बान फेक दो यह कुदाले चोर दो यह भाड़े यह बान नहीं बालेगा यह बान नहीं बालेगा और सद्धाधारी लोगने हमारे गाउ के लाला और गोरा ठाकुर के साथ मिलकर जबरतस्ती हमारी जमीने चेड़ ली है अरे जमीने तुम्हारी चीनी है हमारी नहीं आज नहीं तो कल चीनी जाएंगी क्योंकि समी जानते कि बान बन जाने के बाद भारत पुर जिले की सारी जमीने सोना उगलेंगी, लेकिन जब जमीने ही नहीं रहेंगी, तो पान बनने का फाइदा क्या? कृष्णावा, यह ठीक कहते हैं? कावान! I'm sorry, you stop it! Oh bloody hell! पर्वाई बस्टर्ड कृष्णा कृष्णाव्स क्सक्त बस्टर्ड करें क्सक्तर्ड करें में तो अधेग हैं क्सक्तर्ड कि नहीं थे आपक लोगागैं वह पहले पुलिया के उपर जानकर हम किसके आदमे हैं किसके कृष्णा भाया के कौन कृष्णा को नहीं जानता है अरे पुलिस तो कापत है उससे और हम उसके खास अंग रख सकता है अब हुई गए ना छुट्टी अब चला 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 अरे तोहार किसना किता इसी करता इसी का तो खबरदार और यी लाठी अरे कास ही ले पटना ही ले कास ही ले पटना ही ले कलकता ही लेला हमरी लच के जब लठड़िया सबका भेजा ही लेला इसांग रख्शक को तो परकना ही पड़ेगा बरोबर जबार पिछाटा आँ याँ है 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 पुख जय ओना झाhin जो इखा है, खच diu मान जो पूआ झाज है झा झाज है, जो अुख चा है एक पालिए वे, एक रिज्ग अरुण आदे भादी है आदे अरे बहुर को आदी भादी तो हुँ़ तुम, एक दुम, नहींद हो यह जादादतनी किस्ता हम है या आप आप इसना भाईया अरे वाला अरे तुम तो अब रिचिटी करें कहा थेला इससे पहले कर दो जाए हमें चुपने के लिए जगा ठूननी पड़ेगे किस्ता भाईया हमका एक जगा मालूम है कहां इन बंजर पाणान के बीच भीर हुए टूटी-फूटी हवेली है भाईया बर्सों होगे यहां कोई नहीं आता इसलिए हम लोगों के यहार रहने में को खत्रा भी नहीं आए जब तक आगे क्या करना आए पता नहीं चलता जब हम लोग यहीं टेरा डालते हैं यहां तुम बाकी औरतों को लेकर गाव वापस चली जाओ लेकिन पुलिस को पता नहीं चलना चाहिए कि हम लोग यहाथ चुपे हैं रात को बल्लू आकर बाकी खबर दे देगा और तेहीं टेरो और बाकी अपने अपरी जगा डूल लो चल क्रिशना भाईया हम सब भी यहीं रहेंगे कैसे रहोगी यहना खाने पीना का खिलाना रहने सोने का उपर से जंगली जानवारों का खत्रा हमेसा मारे सर पर लगा रहेंगा जाओ मगर आप लोग भी तो यहीं रहोगे चाची हम तो मजबूरी में रहेंगे तुम लोगों के पिछे पुलिस थोड़ी पड़ी है गाव वापस जाओ वह सब आराम से रहोगी नहीं क्रिशना भाईया और तो का आराम तो अपने पती के साथ रहकर ही मिल सकता है उसे के साथ ही वह सही मानों में खुश रह सकती है तुम्हें क्या लगता है सीता वाई प्रभु राम के संग बनवास ना जाकर महलों में रहती तो क्या वो ज्यादा खुश रहती यहुकिन Krishner मैं तुम्हारे साथ नहीं चल सकती है मैं तुम जैसे प्ली करा कि बागे। फैकelles को दालत करें है है ये क्यայ में अम्हेर्च थे सुछ में निखिर का व्रश तुन एम whatsoever है मेंती हृष लगते है क्पCP Tu फैसले तो इंदालत करेंगी हुए मगर मैं इतना जानती हूं कि जिस आदमी से मेरा ब्याह होगा, वो एक नामचीन होगा उसका नाम सुनते ही, लोग अदब से उठकर खाड़े हो जाएंगे उसका नाम जबाँ पर लादे वक्त, मेरा सर गर्व से उचा हो जाएगा उसके बच्चे पाते हुए, मुझे स्वर्ख सुक का आनद मिलेगा तुमसे ब्याकरोंगी तो क्या होगा, तुम्हारा तो नाम सुनते ही लोग मुझ भेड लेते हैं नहीं, रोईनी, रोईनी, मुझे इस तरह छुड़के मच्चा इस वक्त मुझे तरी बहुत सरूरा थैरे, मैं बहुत अकिला हो जाओगा मुझे छुड़के मच्चा, मच्चा रोईनी ठीक है, मैं तुम्हे छोड़कर नहीं जाओगी, तुम्हे अपने साथ लेकर जाओगी बाप उसे खलवाकर तुम पर लगे सारे इल्जाम हटवा दूगी मगर तुम्हे मुझसे एक वादा करना पड़ेगा बोल आज की बाद तुम ये बंदू कभी नहीं उठाओगे किसी और के हग के लिए नहीं लड़ोगे अन्याई के खिलाफ आवाज भी नहीं उठाओगे अपने घर में आँखे मूंद कर पड़े रहोगे फूल जाओगे कि बाहर क्या हो रहा है मैं आपने दिल को मार सकता हूँ अपने आतमा को नहीं ब्लडी हेल तीन महीना हो गया और डैम का काम अभी तक बन पड़ा हुआ है कस्तोरी डैम नहीं बनेगा तो सब परबाद हो जाएगा दूसरा मजदूर को बुलाओ जादर पैसा दो अब पैसे दे काम नहीं होगा सरकार क्रिश्ना के भाषन में गर्मी क्या गर्मी पास पास के गाओं के नौ जवान आकर उसको मिलने लगें कई ये बात पूरे जिले में फैल गई ना तो बहुत मुसिबत हो जाएगा ओ घौट बल्राम चाहिंग तुम कुछ करो तुम्हारा पास पावर है तेक्साम ब्लड़ी एक्शिन आकर हम तो उस साला क्रिश्टा को मुझरिम घोसित कर दियां आप अगर ये कलेक्टर ही हुकम पास कर दे के बांद पर काम बंद कर देना सरकार के खिलाब जुरुम है तो आमू साला गाउवालों को डंडा करके दिन रात या मजूरी करा सकता हूँ अहां लेकिन मैं ऐसा हुकम पास नहीं कर सकता हूँ ये घर कानूनी है गाउवालों जिला भारतपुर कलेक्टर साप के आदेश अनुसार ये हुकम जारी किया जाता है कि हर गाउव के हर घर के दो आदमी दैनेक 28 रुपया प्रती दिन मजूरी पर पार्वती बांद पर मजूरी करेगा हुकम ना मानने वाले को 6 महीना कठोर दंड और 1000 रुपया जूर माना अरे कोई जूर दौर दिस्ती है क्या सुरो कोई नहीं जाया काम पर तू ही आक नेता है का कृष्णा हमारा नेता है और उसके हुकम का बगार बात दे कोई वजूरी नहीं करेगा जूरी जूरी नहीं करेगा प्रांज जूरी नहीं करेगा प्रांज करेटी नहीं करेगा नहीं करेगा झाल वा खुट्री स, गोच माझंड करें इसका ऴोली DE pół हाद धभी बमज़ है लुटे यज अमढे दे व के लच्ट है के लुटेप लुटेपट्स हम एके लुकार माँ औरलड़ एके थी आप देओ एके लुटेप kontस्तिक हम न ऊ एता बग्दों, बग्दों! बग्दों! जडनों में बग्दों! बलू दर्शन इनके खोड़ा चिलो अब तो तू फजगा रहे क्रिस्ना आप पुलिस के हातां से बच नहीं पाऊगे मैं बचूंगा या नहीं ये तो बात की बात है मगर ये बकत ये गरीब लोग तोरी जबर्दस्ति से बच गए यही कभी रहे तुझे पकड़ने के बदले में ऐसे दस गुना लोग भी हमें छोड़ने पड़ते न किस्ता तो यह सौधा भी हमें मंजूर था तो एक बार जेल चले जावे तो इस साले सारे कि सारे हाथ चोड़कर तरके मारे बांद पर मजूरी करने चले आवेंगे आता साले का चले चले को कर दो! ठाण! पात! पानी पर गोली चलाने से क्या होगा ने कटेगा न फटेगा न मरेगा शैट आप का सूरी पे सीरियस इंपॉर्टेंट बात ये है कि कृष्णा को बंदूक यह किसने दादा ठाकुर ने और किस ने ये दादा ठाकुर आज़ा करता ही दाजबा सॉलिन ओफ फलिंधा Łछ करता है मेरे अके मधेन कंट मामले में जलाड़ा दे सोलalan खुए जला था थाकुर vast happens घुए कि आपकों मेरे के खिलाफ भरत्पर कवुख्षth हो Drive अगर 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 यह बात को तक पहुंच गई तो पुझा नहीं जाएगी लगेगी इस दादा ठाकूर का बारे में भी सोचना पड़ेगा जो करना है वो जल्दी कीजिए सरकार यह दादा ठाकूर बढ़के पेड की तरह है जिसकी टहनिया बढ़ते बढ़ते ऐसे जमिन मे गुझ जाती है कि फिर जड़ बन जाती है फिर चाहे असली जड़ काटके फैंक भी दो पेड़ खड़ा का खड़ा ही रहेगा कृष्णा जड़ बन जाए उसके पहले पेड़ को खड़ को फैंक दो देन शूट हिम स्वागत है दादा ठाकुर ये क्या बच्पना है बलराम सिंग बच्पना तो हूँ था दादा ठाकुर जो तुमने हमरे दफ्तर वेराकर किया था मगर बाकेपुर में तुमने जो गाउवालों के साथ किया वो बच्पना नहीं था बलराम सिंग अनपढ़ गाहँ वालों को तुमने और कलेक्टर ने जबरदस्ती काम पर ले जाना चाहा वो भी जूटे कानून लगा कर आज मैंने अगर तुम दोनों को हतकरी ना लगवा दी तो देखना कोरट माँ पहुचोगे तब ही होगा ना इसब इस देखो फ्र कोई जूटा कानून इतुम्रे तड़ी पार होने का हुकम नामा है ठाकुर पुलिस को सक है कि तुमने कृष्णा जैसन लोगन को सरकार के खिलाब भढ़काया है और तुम ये भारतपुर की भी वाली जनता को सरकार के खिलाब भढ़काना चाहते हो इसी लिए पुलिस ने तुम पर भारतपुर की सीमा के अंदर घुसने से रोक लगाया है समझे बलराम सिंग तुम्हारी बदमाशियों को मैं अच्छी तरह से जानता हूँ इसी लिए मेरा वकील इंजंचन आउडर लेने गया है कोट में अब आपको भारतपुर में आने से कोई नहीं रोक सकता रुक जाओ दादा ठाकुर वरना कानून तोड़कर भागने के जुरुम में हम तुम पर गोली चला देंगे तू क्या मारेगा ठाकुर सब की हत्या करके अब जमीन खोरों ने हमारे चारों तरफ दिवारे खड़ी कर दिये हमें ऐसे मुकाम पाला कर खड़ा कर दिया है जब हमें इसलिप अपनी जमीनों को ही नहीं हमें अपने आपको अपने मजीद को भी बचाना है तो फिर इस मिनाज से बचले का गोण चलाजता है उनका दिलेरी से मुकाब्ला मज़र कोई भी लडाई किसी जंडे के बिना नहीं लड़ी जा सकती क्योंकि जंडा एक विचार होता है और विचार उस जंडे को लेकर चलने वाले का होता है हम सब को एक ही विचार को लेकर चलना है और उनका खाते हम सब को एक कसम खानी होगी उस विचार से बनने की कसम ये जमीर हमारी है, हमारे सरी से बैता हुआ खून है, हमारी सासे है, हमारी आत्मा इसकी करज़दार है, इस जमीन पर हमारा अधिकार उतनाई है, जितना पंच्चियों का असमान पर, दूल का जमीन पर, और मच्छियों का पानी पर, और इस अधिकार को चिनने का हग सिवाए भगवान के किसी को नहीं है और जो कोई हमारे इस अधिकार को चिनने की हिम्मत करेगा हम आखरी सास तक उसका मुकाबला करेंगे क्योंकि यह लगाई भगवान की सबसे बड़ी पुजा है मगार याद रहे यह लाई सिर्फ अपने अधिकार पाने की है अध्याचार का बदला लेने के लिए नहीं क्योंकि बदले की भावना रखना भी भगवान के बदिया पुना दे अध्याचार पुना अध्याचार का बद़ है कि ए खिश्णा आप तो बिर्कल फस गया रहे अब तु हमारे कप्जे से नहीं भाग सकता तुम्रे उपर बिना लाइसंस का हत्यार रखने का दूसरे की जमीन पर जवर्दस्ती कप्जा करके पुलिस पर हमला करने का इगाउवालों को सरकार के खिलाब भर्गा कर बांद के काम में रुकावट डालने का और एक पुलिस अफसर की हत्या करने का जुरम पुलिस मा दाखिल है अपनी बंदू क्वेकर अपने आपको हमरे हवाले कर दो और अगर तुमने भागने की कोजिस की तो फिर हमसे ना कहना इकाउवालों की जाने खत्रेमा पर जाएंगी हाँ टुमने लाएंगी हाँ कर दो कर दो कर दो कर दो लुट Yep कर दो कर दार्द एक रिष्डर! कर दो बार्द नार्द उर्डर! कर दो! कर दो! टुझ करना कि अपसके चंपड़ी इनन एंड़ी कर दो, जुझ करुछ जुझ कर दो! पर बोलो पर बोलो पर डिश्या तु चलिया से देरी जान हम से लोगे यलिले बाद लिए जिम्ती है चलिया से चली मेरी साथ किसना आजा, माल्या वे वा दिचानिया! देखो, जंडे और विचार के लिए, खुन बाहने वाला सबसे पहला! जा हैंसार! पर्राम सिंग, तुम अच्छी तरह से जानते होगे कि तुम्हें यहां किसलिए बुलाया गया है? हमें शिकायत मिली है कि 25 फरवरी को किशनगड में तुम्हारी ही निगरानी में पुलिस ने बेगुना, करीब और निहत्ते, किसानों, और और बच्चों पर बड़ी बेरहमी के साथ गोनिया चलाईं, जिसमें कम से कम साथ आदमी मारे गए और कई लोग खायल हुए! क्या यह सच है? जी हाँ, डीजी साहिब, यह बिलकुल सच है. तो तुम मानते हो कि तुमने साथ बेगुनाओं का खोन किया? हमने कुछ मानने से पहले आप ही जानने की कोसिस करें, डीजी साहिब, कि उस सेंखडों लोग किसंगड मा काहे जमा हुए थे. उखो, यह प्रजातंत्र ह होने पर कोई पाबंध नहीं होती. मगर आइसन काम के लिए कठा होना जुर्म है, डीजी साहिब, जो सरकार के खिलाप हो, और उख रिसना किसंगड मा गाउवालों को सरकार के खिलाप फड़का रहा था. यह वही क्रिशना है, जो इस्पेक्टर प्रभु सिंग की हत्या करके फरार हो गया था? अगर हम उबखत पीछे हड़ जाता, या क्रिशना के साथियों को हमले की छूट दे देता, तो पुलिस फोरस का सिर्फ होसला ही नहीं तूटता, बल्कि उन डाकों के हिम्मत और भी ज़्यादा बढ़ जाती. इसे लिए हमने उबखत सही फैसला करके गोली चलाने का हुकम दे दिया, अगर आप लोग इसे जुरम समझते हैं, हमरा जुरम समझते हैं, तो हमें जो चाहे सजा दे सकते हैं. डीजी साहिब, हम अपनी जान दे सकते हैं, लेकिन अपने फरज से गद्दारी नहीं कर सकते हैं, कभी नहीं कर सकते हैं, यह हैंद। किसना? का हुआ? अब कैसे लड़ेंगे यह लड़ाई हैं, इन मुठी बर जखमिक किसानों के साथ? बता नहीं चो लोग गए, वो वापस आएंगे भी या नहीं. आएंगे जरूर, आएंगे किसना? और वो ही नहीं. अरे हजारन लोग हमनी मदद छुप छुप के करेगा तयार हैं, भाईया. उनमेंचे हर कोई जहलेगा अपने सिने पर गोलिया, भाईया. एक भी ज्वाल पिक्षे नहीं आतेगा उनके बंदुकों के दर से. बेव कुफ की तरह बाते मत क्या करो. भेड बक्रियों की तरह कटके मनना बहादूरी नहीं है. इस लडाई में सरिफ जोशी काफी नहीं है. उनकी हजारों बंदुकों के सामने हमारे पास सो बंदुक के तो होनी चाहिए. एक भला मानूस हमें वह भी देने को तो यारे भाईया. कौन है वो? पता नहीं. चादर ओड़ो यह था. कहा मिला? अरे भाग की पूर्मा. वो एक दिन हम दोनों पॉलीस से बचने के लिए फूतन की बवडी में जाएके छुट गये थे. अरे भाईया देखते देखते हमरे पीछे पॉलीस की पंडर लग गए थे. यहां कोई नहीं है गान बादूर. उदर देख. जैसा नहीं पॉलीस का पैरा अठा एक आदमी बावडी के भीतर दाखिल हुआ. मुह और सर को ओड़े. हमें देखकर ही सारा करने लगा. उस अजनवी ने भाईया थीप बखत पर हम भी मदद की. हमका बंदूग दी. और एक चिठ्थी जिसमें लिखा था और गोला बारूद चाही तो पांडव कूफा है ना. उसमें बड़ा आम का जाड़ है. उसके नीचे एक चिठ्थी डाल देओ. और अगले हमावस को आकर गोला बारूद ले जाओ. वहाँ आज चिठ्थी छोड़ दो. कल से हम वहाँ पहरा देंगे. हम उस मददकार से मिलना चाहते हैं. उसमें वहाँ ऊथाए उसमें, बाहँ पहँआजान जाजनाई नशमदकार अंगले मिलना आमरे! उसमने मिलना चाहते हैं जाभले लोले मिलन उसमें. करना तूम करना तूम लेकिन वो सब जो तुने शिलमाता के मंदीर में कहा था जूट था नहीं सच था मैं जो चाहती हूं वो सब के तुछ में नहीं है प्रतावगर से गजुला तक पूरे भारत पुजी लेके 126 गां के बच्ची से बूरे तक हर एक को जिसकी पैचान है वो नामची नहीं है तेरा नाम लेते ही एक तो नहीं हजारों लोग अदब से खड़े हो जाते हैं और क्रिश्ना तेरा नाम सुनकर मेरा सर हमेशा ही गर्व से उचा उठा है मगर तु तो मेरी हरकतों से हमेशा परशान देती थी तब मैं खुद घर्ष सी क्रिश्ना तुजी सर अपना बनाना चाहती थी मगर उस राज चत्री बागीचे में जब तुने बान बनाने की ख़बर दी थी तब जो चमक तेरी आँखों में देखी थी पान के बनते वक्त जो जोश और बाद में किसानों के लिए लड़ते वक्त जो अंगारे तेरी आँखों में मैंने देखे थी मैं जान गई थी मेरे सपने सिर्फ तेरे सपने से नहीं जुड़े है सेकड़ों हजारों किसानों के सपनों से भी जुड़े है मैं अपना सपना सच करने के लिए उन हजारों सपना को नहीं तोड़ना चाहती थी कि अच्छला कि मैं तुझे घर तक छोड़ दूँ क्या हम यह सपना एक साथ रहकर नहीं देख सकते कि अनुशा ची भूमी खुतो बधाष्चा गोरोष्चा शुक्तो शनिराम। पेदूबे करेले जहा सांगी तराब गसली दो, पो करे आऊ है चुबते हैं फूल हाँ चुबते हैं फूल मुझे काते बनके लग जागले दिल का छैन बनके चुबते हैं फूल मुझे काते बनके लग जागले दिल का छैन बनके अबर हो जाएं मेरे दिन लोगन के चस्ती है थंदी पवन नागिन बनके लग जागले से मेरे जान बनके चस्ती है थंदी पवन नागिन बनके तुलग जागले से मेरे जान बनके अमर हो जाएं मेरे दिन यो बनके चुदते हैं फूल मुझे काने बनके तुलग जागले रिलता चैन बनके हले जागले जागले रिमने देशा जागले तुल जागले जागले तुल अले किन आपके हैं बरे सबले नाजले अब समाले अंग अंग छोटी मेरा जिल मांगे साथ तेरा नंग से तू अपने नदाले मुझे को खिल जाने फूल बनके लग जागने दिल था चैन बनके करेंस क हैं बनके लो खिल नाजने फोली कि उनके छेयर था क्या उकॉड़ जी갈 पर उलिरने वागने फेफ्से करMoreज बनके टेदा सब बनके सावाज़а चैने आख खिल् कितर critique हैं रह चसित् hyd 항व में दोला कि खिल एप जपने आच बेख ब Netzat करत चाने लिए gelir खास पास आके मेरे, हुले हुले धीरे धीरे, खुद को तू मुझे समा दे, मस्ती भरे आँखों से, घर्म कर्म सांखों से, तिल में तू शोले दहका दे दी पक बूझा के जला, दी पक मन के, तू लग जागले से मेरे जान बन के, तू लग जागले दिर्वा चेन बन के, अबर हो जाए मेरे दिन आवन के सेace के से, तू जागले से, जागले से, तू क मुझे से, तू जागले से, तू अचा के सुर से, दू झाईगा मेरे वाले मेरे दू तू जाब जागले दो, घ हका झागले तू दू जागले बन के, अबन के ऐसा देता Krологëlätzlich आगए से, झागले कि अब देखो वो रही भारतपूर शस्त्रगार के शस्त्रवाहे जिससे बंदुके राइफुले गोलिया पूरे भारतपूर जिले के पुलीस थानों में पहुचाए जाती है जब यह लोग हमारे गाउं के थाने में हत्यार लेकर आते थे तब ही मैं तुम लोगों के लिए एक दो बंदू की चुरा ले करती है मगर जब से तु बागी हुआ है पुलीस का पहरा बहुत सक्त हो गया है लौरी के आगे पीछे मशीन गन से लेस पुलीस के सिपाई चलते हैं तो फिर इतने सक्त पहरों को हमनी हच्त तोड़े हैं कैसे काली घर्टी का इला का सुनसान है वहां पुलिस के आखों में धुल जोक कर रहा है हम बंदू के लूट सकते हैं चलो सक्ते हैं चलो झाल विर्ग झाल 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 फिलत कुछ धोड़त में फिरागे खेतों में काक्याथ यह झाल दौरा ठाकुर किया है झाल प्रॉख कर दो कुआ कि नीघीन सीगे ठीकर्णाइव तरी तेघ्मि पडूरूरूरूरूरूरूरूरू। अदानाशि स्टारे गरोंकि! अर निकाल्न नंटा के दिंका मालूरूट। झाल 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 झा तो आपकी तो जोच चार बरतन बाटे पोड़े दूसरी बार दुना के तुमने किस्ता कस्दाद दिया था तो इसी चाख पे बरतन नहीं तुम्हारे सर तूटे में दिखाई देंगे कि चार गाले दुमाश पेवोड़े दोकी टान का छोच खीन है प्लुप टिस को प्लुप जुड़े लुटिए अज aan बाईया, एस पी बल्राम सिखाया था अपनी फौज के साथ, तुभार आता पता पूछ रहा था क्रिश्का बाईया, मेरी स्लेट और किताबे चीन कर जिला दाली कि अचाड़ सिखाया था चाड़ा था याँ तो रास्ते में काला डेरा पहाडियन के बीच का हुआ कि और देखा है कि रास्ते में मोटर गाली बन पड़ी है तो मैने करेब जागर मोटर में जाग के देखा तुम आले में कहा देखा क्या देखा अरे का वरत चुबुवीती अंडर तुमालम क्या कहने लगी मेरा पतीश लाके का सूप्रीटेंटेंटिन है इस भी बलाम सिंग हाँ भाईया यह उसी चल्लात की भी भी है सास्री को अमने गोड़े पर बठाया और यह ले आए अरे है किसना अब तो अपना काम बहुत हसान हो गया है इस साला अउरक को लेकर हम उनसे सव्दा कर सकता है भाईया अपना हर मांग पूरी कर सकता है अपने साथियन तो जयते चुरूआ भी सकते हैं और काम बहुत राशिर कर सकते हैं बोल भाईये बोल शाबाश शाबाश पर लो शाबाश कहा है वो है अब मैं देखता हूँ वो लोग कैसे हाथ लगाते है रोहिनी को रोहिनी हाँ बलो अभी अभी पता चलाए के रोहिनी को पुलिस वाले उठा कर ले गए है अब मैं इस औरत को बरबाद करके इस पी के पास ले जाऊंगा वोग हमरी बावभु को नहीं छोड़ेंगे किसना किसना इसे हात लगारे खाद्रे से खाली ने किसना उनको पता चल गया तो मालू मिलू था था उविशस चाहा इन phenomenal पर बचाओ तुम गुष्रे का तिली यहां ज़ाओगे मगर आग हुआ लगेगी अपना इस नीज हरकत कर सजा उस दिर्दोर के काहे दिलाद हो तो तुम मानते हो पती की नीच हरकतों की सजा उसकी निर्दोर्ष पत्नी को नहीं मिलनी चाहिए हाँ रोईनी को कोई उठाकर नहीं ले गया था यह सब मैंने इसलिए किया तकि तुम लोगों को समझा सको कि यह लाई हम अपने हक के लिए लड़ रहे हैं बे गुराओं का खुल मगने वाले अतंगबात पर रची हुई यह लाई नहीं लड़ दिया है हमें उन वहेशियों का साथ कौन देगा हां उन वहेशियों का साथ कौन देगा जो बहु बेटियां उठाकर ले जाते हैं मागर उन्होंने भी तो हमारी बहु बेटियों की साथ ऐसा कि है तो हमें भी वही सबक सिखने हैं वही बाट पढ़ने हैं जो बहु सिख रहे हैं कि सिखना है तो वो सिखो जो वो समझ नहीं पा रहें कि जबरदस्ती चीनी हुई चीनों को समालना कितना मुश्किल होता है घबरा यह नहीं बेन शामोने से पहले आप इत्मिनान से घर पहुंचेंगे आओ हुआ है कि द्यूप डॉप कब पी इंसी करों मैं यह एक जोड़़्ाई इसल्सक्राइक tyस्थ काम है उस रात मेरी बेटी गायब हो गई थी सुबह खबर आई कि कृष्णा ने उसके दाशादी कर लिए आज रात बाभी जी गायब हो गई देखते हैं कल सुबह क्या खबर आती है लाना तेरी जबान कैसे या माहा लगता है मिम सब आ गई मुझे क्रिश्टा के आदमी उठा कर ले गए थे देखा देखा मने का था ना वह आराम जाता बच्चे और और अरतों को भी नहीं छोड़ता वाभी जी तुम्हारे साथ तो कुछ नहीं किया नहीं उसने मुझे छोड़ दिया अरे उटर्पों को और कर भी का सकता था तुझ जिसने तुम्हारी बीवी को बिना खरोच के छोड़ दिया जिसने मेरी इद्जत के खातिर अपने भाई को थपड़ मारा और खुद मुझे माफी मांगी जिसने अपने बड़े से बड़े दुश्मन की बीवी को बेहन समझ कर विदा किया तुम उस कुष्णा को मारोगे यह का कह रियो तुम्हारे कहने का मतलब है कि हम फूका छोड़ दें कानून से भागे हुए हर मुझरिम को पकड़ना हम ना फरज है हम अपनी तूटी ना करें हां हां बुड़े बच्चों और तों को कुचलना उनके घर खेट जला देना उनकी जमीनी छीन लेना उनका सर् अब का है मैं और मुझना तुम्हारे पापों का भागीधर बना नहीं चाहते हुए हम एक बात सुना हम एक बात सुनो है तुमने बगए हम का करेंगे हम कैसे जीएंगे हमने तुम से आज तक कुछ नहीं मांगा आज मांगते हैं हमें छोड़कर ना जाओ ठीक है तो फिर इसके सर पर हाथ रखकर वचन दो आज के बाद कृष्णा को पकड़ने के लिए किसी भी निर्दोस्परात्याचर नहीं करोगे मैं वचन देता हूँ दरो नहीं बदराम भईया दरो नहीं कृष्णा अगर साम दाम और दंड से नहीं समझा तो क्या हुआ एक और शस्त्र बाकि है भेड भेड से तूटेगा जरूर तूटेगा ऐ ऐे ग्रिश्णा तेरा मेरा घर को जाए ऐए मेरी अब अब आधा को आधा द्याना को को बाबा अ यह वह युदा ओपने को घरीबों का डादा कहता रहे पर उसके आदूंएं ने गाउं में लूट मार मचा रखी है, मावेनों का घर से निकलना मुश्किल हो गया है, अभी चार दिन बाद इस बच्ची की दोली उठने वाली थी, उसके आद्मियों ने इसकी इजत लूट ली, ये अच्छा नहीं किया क्रिश्णा ने, क्यों बाबा क्रिश्णा क्या थी अक्षर यहा अब बढ़िया दूदला लाई सरकार क्रिश्णा के आदवी हैं अब लगता है इनको भी हमारी तरह स्पी बलराम से ने भेजा है अब उल्लू के पठो कभी देखा भी है क्रिश्णा को तुने देखा है क्रिश्णा को क्रिश्णा शुशुपाल की अउलाद तेरे पापो का घड़ा भर चुका है आज मैं तुझा इसी सजातूंगा चिंदकी भर तु पाप करने के लायक नहीं रहेगा आए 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 झाल झाल किसका आद्वी है एस्पी पुलराव सेट्वा और किसका कुस्तूरी लाला और धोरा ठाक उर्द्वा किस्तूरी यहां बेजा गया किस्तूरा कुछ लाम करने के लिए अब समझ माया है तुम लोगों को हम लोगों को बदनाम क्या जा रहा है इसलिए आज से भारत पुझिला के हर दसकाओं में हमारा एक सिपाई होगा जो गौबला की सुरक्षा जद्धियान रखेगा और सिर्प उसे ही यह अधिकार जाएगा कि वो नहीं करें और अपना अध अधियार लूटकर हमारा याद्मी लोगों को खेट से बगाती है इस अब तुमरी खातर हुआ है सबसुरा अपनी बेटी को क्रिस्टा जे ब्यादिया और पेटी ने क्रिस्टा को हत्यारा तक पचा दिया वह दोबी पर बसनी चला तो गदे को लाट मार दी यह सारे फरसा तक पहुंच गई तो हम सब को हदकरिया लग सकती है जब दुश्मन का ताकत अपना ताकत से ज्यादा हो जाए तो उसका साथ फैंट्सिप करने ना चाहिए गोरा ठाकुर सही कहते है जब तक यह खत्रा तलता नहीं है हमें कृष्णा के सामने जुक जाना चाहिए जड़ा ज्यादा जुकना पाउं खिचने में आसानी रहेगी तो फिर मैं उसको बुलाता हूँ और उससे समझाने की कोशिश करते हैं अब फिर अगर नहीं समझा तो तो तोड़ दूगा हराम खोड़ को कि का यह कलेक्टर साहिव किसलिए बुलाया है कि कृष्णा कि मेरे लाके में जो दंगा फसाद खून डकैतियां हो रही है मैं चाहतों कि इस सब रुक जाए और शांती से टेबल पर बैठ कर जो भी तुम लोगों की तकलीफे हो उनका हल सोचा जाए किसानों को उनकी चीनी हुई जमीने वापस कर दीजिए सब रुक जाएगा जीनी हुई जबीन नहीं है इस इलाके की उनके रखेए कि लोगन की उनकी जिने घर से बेघर कर दिया गया धीकारी खाना बदोष्ञ बना दिया गया और उन साहभखारों की आपार्वती नदी और चंडा नदी का संगम है न यह जमीन बहुत अपजाओ है और यहाँ एक अच्छा खासा मकान भी बनाया गया है तुम जानते हो किसके लिए किसके लिए कि तुम्हारे लिए क्योंकि तुम अब लोगों के नेता बन चुके हो तो आप हमें रिश्वत देना चाहते हैं मैं समझा नहीं लेको कलेक्टर मैंने ये बंदुक अपने फायदे के लिए नहीं उठाई है किसानों को उनकी जमीने वापस दिलाने के लिए उठाई है उनकी जमीने उन्हें वापस मिल जाएंगी लेकिन लेकिन हर चीज का एक काईदा होता है सबसे पहले तुम्हें यह थियार हमें वापस करने पड़ेंगे किस्क्राइब अपने घड़ी उतारो उतारो सुन्दर है सुने की जानतो हो कलिक्टर यह घड़ी तुमने मुझे क्यों दी क्योंके मेरे पास पंदूख है पंदूख जब तक हमें आमनी जमीने बापस नहीं मिलती तब तक उन्हासिल करने के लिए लड़ते ना हमारा धर्म है देखो क्रिश्णा इस तरह जित पर अड़े रहोगे ना तो हमें मजबूरन जमीन परकपजा करने के लिए अपनी ताकत का इस्तवाल करने पड़ेगा हमरी चमीने पर दिन में छिर्णोगे हमूं करा बापस ले लेंगे कैनल न्यत्याइर रखाते लड़ेंगे पार तालूगा शाले को एक खुष्णा मरेगा तो साव और पैदा होंगे क्रिश्णा आदमी नहीं एक विचार है और गोलियों से सिर्फ आदमी मरते हैं उनके विचार नहीं मरते कि विचार नहीं एक विचार नहीं मरते हैं क्रिश्णा भीया इसका नाम आपको ही रखना है लड़का है बेलकुल सुरज की तरह चमाग रहा है क्रिश्णा नहीं मेरे बच्चे को बचाओ क्रिश्णा मेरे बच्चे को बचाओ क्रिश्णा मेरे बच्चे को बचाओ क्रिश्णा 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 स्थौछ क्रिश्णा मैं लूझो का थे तुनाये तुने शॉंकर कुसकी मजूरी नहीं थी हाँ हो गें हो गें भून दे दूंगा इनहीं तपने खेष्ट मष्दूर को जा restoring ही सर्था निन्हीं नहीं भूला बैड़ा निन्टर का रद अन्हीं कर दो जाब कर मर गया कि तुझे माफ नहीं किया जा सकता है जाज से चार फस्रों थक शंकर खित का मालिक होगा और तू उसमें मश्दूर की तरह काम करेगा कृष्णा की जए कृष्णा की जए थे पजिए अजस्य यह विस्दा देता है शामू! दूसरों के बाप खिरबाने से अपने बापका बोच कम नहीं होता कैसेания टांव Canada मार बार euro मारता क्यों रही हां हां तू हम ज़धों को ॉषर अपने बाई को मारके दिखा हम भी देकर कित्रा पहादू रही इसे अपने खुर पहादू लोए लाशफ कर लाशार कर दो आए दोली हो फिर एंडर कर दो परीद कर दो है! किस चीज का नशा है यही शरब का या उस ताकत का जो लोगों ने तुभी दी है अरे यह ताकत हमका इन लोगों ने नहीं दिये हमने कमाई है कमाई है कमाई है कैसे कैसे अरे जैसन तुम ने कमाई है वैसन तुम इन लोगन के लिए लड़त रहे तो हम भी लड़त रहे सुभा शाम रात मैना बरस पर का मिला हमका एए एए दूल सारा एए इससे तो अब एक सराब की बोतल भी नहीं खरीच सकत जिस धूल को पाने के लिए हजारों बुढ़े बच्चे और अबनी चाने दे चुकी है और हजारों देने के लिए तयार है और तू और तू उस धूल से एक शराब की बोतल को पाना चालता है इस लड़ाई में तुझ जसे स्वार्ती सिपाई के कोई जरूरत नहीं है अरे तू अपने बड़े भाईया के सजा नहीं दे सकत है किसना हम तो अरे बड़े भाईया है भाई अब तो मेरा बड़ा भाई नहीं है बलो हजारों लोग जिस विचार को लेकर चल रहे हैं उस विचार को निगलने वारा एक खिरोना विचार है तो और उस विचार को मुझे जड़ से काटके भेगना ही पड़ेगा पर इस एलागे माप फैसला करने का अधिकार तुम्हें हमको दिया था हाँ और अब यह फैसला भी तुझे ही करना है हाँ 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 कि करने हाँ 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 यह वह पुला है यह वारूद बिशागर हम लिट्षी को उस पार रोख सकते हैं कि अगर आप जल्दी नहीं हो जाई गई तो फूल को उड़ जाएगा नहीं अगर यह पूल उड़ गया तो यकीन हो जाएगा कि हम गवतार है देश्ट वही है कि फूल बचाना बहुत जरूरी है कि अगर्शा भाईया जान फदर में मठ डालो कि अगर्शा हो देख कि अगर कि अगर्शा है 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 मैं आप लोगं की सर्याद सरकार तक पहुंचाऊंगा और अगर आपकी बात सच निकली तो मुझे यकीन है कि सरकार आप लोगं के साथ पूरा इंसाफ करेगी और तुम्हें तुम्हारी जमीने वापस दिल्वा देगी ये मेरा वज्जन है ये मेरा इंसाफ करेगी ये मेरा इंसाफ करेगी करनल साहिब अगर हमें हमारी जमीने वापस मिल गई तो मैं और मेरे साथ भी हत्यार समेथ आप के हमाले बजाएंगे फिर आपके सरकार हमें चोगी सजा दे हमें मचूर है ये मेरा भी बचल है इसे प्रवर ये जर्डी करें जल्दी से बताएं ये क्या खुश ख़वी जल्दी से बताएं ये क्या खुश कबरी ये जल्दी सर्फ विक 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 खबर यह है कि गद्दारों का पता चल गया है इसलिए मैं आप सबसे ये सवाल करने आया हूँ कि गद्दारों के साथ कैसा सुलूक किया जाए आइडिया अच्छा अपका या या ये ये क्या करें सर वहीं जो गद्दारों के साथ करना चाहिए सबरतस्ती समयनों पर कबजे करने वाला गद्दार नहीं है देश की मिलटरी को धोखा देने वाले गद्दार नहीं होता है अच्छा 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 लेजा लाला और केलेक्टर को अब जेल में चक्की पिस्वाना और वही आता खिलाना चलो गोरा छाकूर तुम भी चलो अच्छा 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 भायो और बहनो शांत रहिए थोड़ी ही देर में क्रश्नक अपने साथियों और हत्यारों समेथ मंत्री महोदय के सामने आत्म समर्पन करेंगे आप शांत रहे 4. गार दो फसकी देना 5. ग्राइस 6. खाहत करीस I the Rock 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 V the Castle I the Rock सपस्स्री पिर गैंस सब्स्नıs सपस्साइब zij करbbe सब्स्साइब चाहिए सब्सस्साइब harbor को जिए ही स'Mसाइब energy झाल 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 प्राव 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 आप रोग चांट हो जाईए चांट चांट ही रखिए मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि आपको तुछ को कुछ नहीं होगा अपकी है मारे बाजी पर कीजिए आपको चांट हो जाईए करलेल कबीर आहिमेद साब ने हमसे एक बादा किया था अगर हम अपने हत्यार पर अपने आपको ख़नून के हमाले कर दें तो वो हमें हमारी च्छीनी हुई जमीने वापस कर देंगे वो जमीने हमको वापस मिल गई है तो ओँ अज फिर से कसम कहते वो कसम चो हमें अपने गा हमें है मंजूर मुझे क्रिष्ण का पहा जाने दो क्रिष्ण का पहाज आने दो क्रिष्णा क्रिष्णा किष्ना! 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 विच्छ बोलो कृष्णा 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 है राम इननल्लाहे वा इननलाहे राजे हून जल्डी चल्डी चल्डे कर्ष्णा के पाच कृष्णा कर देख जाए कर देख कर देख कर देख वो जरूर आएगा हमारा कृष्णा जरूर आएगा हमारा कृष्णा जरूर आएगा हमारा कृष्णा जरूर आएगा हमारा कृष्णा जरूर आएगा वो जरूर आएगा हमारा कृष्णा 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 का ला सिता वाल वघल को कि और वाल का पजाद नहत को Jorge वघल मेशिफ चाह को कि रूभस आडा है वाल troubling येलस है री चाह मेशिफ आड़ को वार व् को को कि खत ता है है लाओ, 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 है लाओ झाल पाल झाल